नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि यूडिलीव टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, यूडिलीव टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और यूडिलीव टैबलेट की वज़से क्या साइड इफे के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अर्सोडियोक्सिकॉलिक एसिड होता है, यूडिलीव टैबलेट 150 mg, 300 mg, 450 mg वज 600 mg की स्ट्रेंथ में अविलेबल है, यूडिलीव टैबलेट का उपयोग गौल ब्लैडडर की पत्री यानि पित की थैली में पत्री होने पर और लिवर की बि पत्री बनने से रोकती है और कॉलेस्ट्रॉल से बनी गॉल ब्लाडडर की पत्री को खत्म करने में मदद करती है यूडिलीव टाबलेट केवल कॉलेस्ट्रॉल से बनी गॉल ब्लाडडर की पत्री को खत्म करती है अगर किसी व्यक्ति की गॉल ब्लाडर की पत्री बिलिरुब तो यूडिलीव टैबलेट बिलिरूबिन से बनी गॉल ब्लाडडर की पत्री को खत्म नहीं करती है। इसके अलावा लिवर की बिमारिया जैसे प्राइमरी बिलिरी सिर्होसिस होने पर भी डॉक्टर यूडिलीव टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, दस्त होना, कब्स होना, सिर्दर्ध होना, पेट में दर्ध होना, हैर लॉस होना, चक्कर आना, बधजमी, वचा पर रैशेस, वचा पर खुजली, कमर में दर्ध होना, जोडो वा मास्तेशियों में दर्ध होना, गले में खराश होना, जुकाम या बुखार होना आदी साइड एफेक्ट्स यूडिलीव टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की यूडिलीव टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। और प्राइमरी बिलियरी सिर्होसिस होने पर डुक्तर यूडिलीव टैबलेट को शरीर के वजन के हिसाब से 10 mg से लेकर 15 mg पर किलोग्राम पर दे के हिसाब से डोज को 2 से लेकर 4 समान भागों में डिवाइड करके लेने की सला देते हैं। गॉल ब्लैडर की पत्री को खत्म करने के लिए डॉक्तर यूडिलीव टैबलेट को लंबे समय तक लेने की सला दे सकते हैं। और आपको लगातार 2 साल तक भी यूडिलीव टैबलेट को लेना पर सकता है। पेट में अलसर होने पर गॉल ब्लैडर में इंफ्लेमेशन यानी गॉल ब्लैडर में सूजन होने पर यूडिलीव टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना यूडिलीव टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। यूडिलीव टैबलेट की वजह से दस्त होना एक सामान्य साइड इफेक्ट है। अगर किसी व्यक्ति को यूडिलीव टाबलेट को लेने के बाद दस्त होने की समस्या होती है, तो आपका डॉक्तर यूडिलीव टाबलेट की डोज को कम कर सकता है. और यदि किसी व्यक्ति को U-Leave Tablet की डोज को कम करने के बाद भी दस्त की समस्या बनी रहती है, तो आपका डॉक्तर U-Leave Tablet को बंद भी कर सकता है. प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए U-Leave Tablet का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को U-Leave Tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को U-Leave Tablet या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को U-Leave Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए. और अगर आपका U-Leave Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं.